IFJ-KTFनेली बठिंडा में हमले की जिम्मेदारी। हमले की जांच के लिए सेना की टीम मौके पर पहुंची। एनबीटी न्यूज, चंडीगढ़। पंजाब के बठिंडा स्थित सैन्य अड्डे पर हुई गोलीबारी की घटना की दो आतंकी संगठनों ने जिम्मेदारी ली है। घटना के करीब चार दिन बाद सिख फॉर जस्टिस (SFJ) और खालिस्तान टाइगर फोर्स (KTF) ने इसकी जिम्मेदारी ली है। आतंकी पन्नू ने एक वीडियो जारी कर कहा, पंजाब को अलग देश बनाया जाए नहीं तो ऐसे हमले आगे भी होते रहेंगे। इसके बाद आतंकी संगठन खालिस्तान टाइगर फोर्स ने भी बठिंडा आर्मी कैंट पर हुए हमले की जिम्मेदारी ले ली है। KTF के अजीत सिंह ने चिट्ठी जारी कर कहा, भारतीय फौज सिखों के कत्लेआम की जिम्मेदार है। उन्नीस सौ चौरासी को गोल्डन टेंपल पर भी भारतीय फौज ने ही हमला किया। इस हमले से उसका बदला लिया गया है। इस बारे में पफिलहाल पुलिस और सेना ने कोई खुलासा नहीं किया है। इस बीच शनिवार को सेना की जांच टीम बठिंडा पहुंची और पूरे सैन्य क्षेत्र में जांच की। दिल्ली से बठिंडा पहुंची सेना के अधिकारियों की टीम ने मामले की जांच के दौरान सीन को रिक्रिएट किया। पुलिस का मानना है कि फायरिंग के आरोपी सैन्य क्षेत्र में ही रहने वाले हैं, जिसके चलते सैन्य अधिकारी और पुलिस बल कैंट में तैनात विभिन्न रेजिमेंट और बटालियनों के फौजियों और उनके परिवारों के सदस्यों की लगातार गिनती कर रहे हैं। अमृतपाल को शरण देने के आरोप में पांच अरेस्ट। पंजाब पुलिस ने कट्टरपंथी उपदेशक अमृतपाल सिंह को कथित शरण और मदद देने के आरोप में एक प्रमुख सहयोगी तौर पर उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से गिरफ्तार किया है। पुलिस के एक सीनियर अधिकारी ने शनिवार को बताया कि लुधियाना के रहने वाले और पीलीभीत में डेरा चलाने वाले जोगा सिंह हरियाणा से पंजाब आ रहा था। दिग नरिंदर भार्गव ने कहा, जोगा सिंह अमृतपाल सिंह के सीधे संपर्क में था। उसने अमृतपाल सिंह के लिए आश्रय और गाड़ियों की व्यवस्था की। जोगा ने उसके लिए पीलीभीत में रहने और फिर पंजाब लौटने की व्यवस्था की। वहीं पंजाब से भी चार आरोपियों को अमृतपाल को शरण देने आरोप में गिरफ्तार किया गया है। अधिकारियों ने बताया कि गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों की पहचान होशियारपुर के बाबक गांव के वकील राजदीप सिंह, जलंधर के सरबजीत सिंह, जलंधर के नकोदर नगर के ओकारनाथ और स्थानीय मोहल्ला रामगढ़ के करनैल सिंह के तौर पर की गई है। उन्हें यहां एक अदालत में पेश किया गया, जिसने ओंकारनाथ को न्यायिक हिरासत में और बाकी तीन को चार दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया। पुलिस ने अमृतपाल सिंह और उसके संगठन वारिस पंजाब दे के सदस्यों के खिलाफ पिछले महीने कार्रवाई शुरू की थी।